जय हिंद टू ऑल the officers, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं बहुत ही अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रतीक। तो दोस्तों, हाल ही में ब्रिक्स का summit होने वाला है रशिया में, सिक्सटीन्थ लेवल का summit होगा और इससे ये उम्मीद क्या हम लगा सकते हैं कि भारत और चाइना के बीच में रिश्ते सुधर सकते हैं। तो दोस्तों, इस summit में क्या होगा, ब्रिक्स का क्या मतलब है, क्या इसका बैक-, इसका बैकग्राउंड है, सब इसको डिटेल में समझेंगे। वीडियो में अंत तक बने रहिए और आपको वीडियो को जरूर शेयर करना है। चलो अब यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों, हाल ही में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी जा रहे हैं रशिया के एक एरिया में जिसका नाम है कजान, है ना। और ये summit होने वाले ब्रिक्स का बाईस से लेके तेईस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को। अब इसमें दोस्तों ब्राजील के, रशिया के, इंडिया के, चाइना के, साउथ अफ्रीका के अलावा कई सारे मेंबर्स आएंगे। और इसमें आप देखोगे जो हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है भारत के पर्सपेक्टिव से, वो चाइना का प्रेसिडेंट है। क्योंकि देखो भारत और चाइना के बीच में जो बॉर्डर डिस्प्यूट है ये रुकने का काम नहीं, बिल्कुल कमी नहीं हो रहा है, है ना। और इसकी अगर आप हाल देखो दोस्तों तो हाल ही में टेंशन तो बढ़ते ही जा रहा है। तो क्या ये जो ब्रिक्स का summit है इसमें क्या हमें कोई सुधार देखने को मिलेगा? आइए इसको डिस्कस करेंगे। और याद रखना, इसी साल प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का रशिया का यहां पे ये सेकंड विजिट भी होने वाला है, ठीक है, ये याद रखना, क्योंकि इससे पहले भी ये बायलैटरल मीटिंग करने इसी साल दो हज़ार चौबीस जुलाई आठ को नौ, अगर आप देखोगे आठ से नौ के बीच ये रशिया गए थे मॉस्को में और बायलैटरल मीटिंग ये करके आए थे रशिया में, ठीक है। तो ये पूरा सिनेरियो आपको देखने को मिलता है। बट याद रखना दोस्तों, हमारे लिए सवाल है कि Xi Jinping जो यहां पे ब्रिक्स के जितने भी लीडर्स है सबसे मिलेंगे, इंक्लूडिंग भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी से, क्या इसके रिगार्डिंग हमें कोई इंपॉर्टेंट, हमें कोई डिस्टेंस देखने को मिलेंगे? क्योंकि यहां पे देखो जो बॉर्डर डिस्प्यूट है भारत और यहां पे चाइना का, ये बहुत ही चिंता का विषय है। और यहां पे साफ-साफ लिखा भी है कि there have been some indications of progress in the talks from the very beginning. ऐसा नहीं कि यहाँ पे टॉक्स नहीं हो रहे, फॉरेन मिनिस्ट्री के लेवल में भारत और चाइना के बीच में टॉक्स हो रहे हैं, बट कोई ग्राउंड लेवल में अगर देखा जाए ना, कुछ खास असर नहीं देखने को मिल रहा है, ठीक है। आपने देखा भारत की आर्मी चाइना के आर्मी के बीच में देखो तो कितना डिस्प्यूट चलता रहता है ना। तो देखते हैं इसमें ब्रिक्स के summit में क्या कोई हमें पॉजिटिव यहाँ पे इंपैक्ट देखने को मिलेगा। मेरे हिसाब से पूछो तो ओके ओके ही रहेगा, कुछ खास आपको नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पे देखो दोस्तों, BRICS Summit की अगर बात करें दो हज़ार चौबीस का थीम क्या रखा गया है, तो इसका थीम रखा गया है मल्टीलैटरलिज्म। कहने का मतलब यह है कि हमें ग्लोबल लेवल पे हमारे जितने भी जो ब्रिक्सी कंट्रीज है इनको यहां पे क्या करना है, एक साथ मिलकर काम करना है for a fair value and for an equal value, ठीक है। ये दोस्तों आपको थीम देखने को मिलेगा इस साल का। और यहां पे जो राष्ट्रपति है रशिया के, जिनका नाम है व्लादिमीर पुतिन, इन्होंने भी बोला है कि ये जो summit है ना ब्रिक्स का, ये कोई एंटी वेस्टर्न कंट्रीज के रिगार्डिंग नहीं है, ठीक है। ये वेस्टर्न का जो लॉबी है उसके अलावा एक summit देखने को मिलता है, दैट इज ब्रिक्स। ये पुतिन जी का कहना है। और पुतिन जी यहाँ पे कहना चाहते हैं साथ ही साथ में, क्योंकि हाल ही में उन्होंने मीडिया को भी एड्रेस किया बिफोर दिस summit, कि हम यहाँ पे बस चाहते हैं कि ग्लोबल लेवल पे ब्रिक्स का जो एक इंपैक्ट है वो हमें ज्यादा देखने को मिले कंपेयर टू अदर जो हमें देखने को मिले, जैसे जी सेवन हो गया है ना, बड़े-बड़े जो समिट्स होते हैं, हम चाहते हैं ब्रिक्स भी ग्लोबल लेवल पे आए और यहाँ पे एक, एक अच्छा खासा रिप्रेजेंटेशन रखे। इन्होंने देखो कहा भी है कि प्रेसिडेंट पुतिन की अगर हम बात करें, पुतिन साहब, ठीक है, तो इन्होंने बोला है कि हम ग्लोबल इकोनॉमी के रिगार्डिंग हम क्या करना चाहते हैं, हम ग्रोथ लाना चाहते हैं, है ना, एक पॉजिटिव सिग्नल के थ्रू। और यहां पे जो भी डेवलप्ड वेस्टर्न नेशंस है उसके अलावा एक और summit देखने को मिले तो प्रॉब्लम क्या है, तो ये आपको पुतिन जी के रिमार्क्स देखने को मिलेंगे। और साथ ही साथ पुतिन जी चाहते हैं कि जो ब्रिक्स का summit है इसी के थ्रू रशिया का जो इंपैक्ट है, जो यहां पे कह सकते हो कि जो इन्फ्लुएंस है, वो यहां पे गल्फ कंट्रीज में भी बना रहे और साथ ही साथ इंडियन ओशन में भी बना रहे। आपको ये बिल्कुल दिमाग में छप जाना चाहिए कि ब्रिक्स में 1 जनवरी 2024 को ही, याद रखना, हाल ही में एक नए मेंबर्स भी आपको देखने को मिले हैं। कौन-कौन से मेंबर्स हैं? ये है Egypt, Ethiopia, Iran, Saudi Arabia और यूएई, ठीक है। अब यहां पे देखोगे इन मेंबर्स का बहुत ही अच्छा इन्फ्लुएंस है, ये गल्फ कंट्रीज है, है ना। और यहां पे देखोगे रशिया चाहता है कि ऑयल के रिगार्डिंग यहां पे इंपैक्ट रहे, इंडियन ओशन में इसका इंपैक्ट रहे, तो ब्रिक्स अब धीरे-धीरे दोस्तों फैलते जा रहा है, है ना। देखो इन्होंने लिखा भी है, it is the key to increasing freight transportation between the Eurasian and the African continents, ठीक है। तो ये ब्रिज आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे गल्फ कंट्रीज में, इंडियन ओशन में, और यहाँ पे आर्कटिक सी से लेके अगर नॉर्थ टू साउथ अगर आप जाओ कैस्पियन सी को पार करते हुए, तो यहाँ पे ईरान, गल्फ कंट्रीज में ये इंपैक्ट बढ़ाना चाहते हैं। तो यहाँ पे जी सेवन कंट्रीज भी थोड़ा चिंता में आएंगे कि यहाँ पे ब्रिक्स का जो एक चलन है ये धीरे-धीरे बढ़ते जा रहा है, ये देखने वाली बात होगी। अब दोस्तों बात करेंगे ब्रिक्स क्या है, ठीक है। तो ब्रिक्स की शुरुआत दोस्तों आपको वर्ष 2009 में देखने को मिलती है, है ना। इसकी पहली मीटिंग रशिया में हुई थी। मेंबर्स की बात करेंगे वो तुम आगे जाके करेंगे करेंगे, बट इसका यहां पे इंपैक्ट क्या है ग्लोबली। ब्रिक्स के जितने मेंबर्स आपको देखने को मिलते हैं ये अकेले लगभग 42% of the global population hold करते हैं, ठीक है। लगभग तेईस तेईस प्रतिशत देखोगे दोस्तों तो यहां पे ग्लोबल इकोनॉमी ब्रिक्स के मेंबर्स ही करते हैं। कितना पावरफुल ये आपका summit है, है कि नहीं। अगर कभी पूछा जाए कि जो ब्रिक्स का शब्द है ये किसके द्वारा ये कॉइन हुआ था, किसने पहले इसका नाम रखा था, तो ये इकोनॉमिस्ट थे, इनका नाम था जिम ओ नाइल, इन्होंने 2001 में रखा था, ठीक है। क्या मकसद है दोस्तों ये ब्रिक्स का? कुछ तो इसका पर्पस होगा। पर्पस का बड़ा ही साफ है कि इन कंट्रीज के बीच में एक इकोनॉमिक कोऑपरेशन हो, रीजनल सिक्योरिटी हो और एक पॉलिटिकल यहां पे देखो पॉलिटिकल कोलैबोरेशन हो, जिसके वजह से ये जितने भी मेंबर्स है क्या करे, तरक्की करे। ये आपको देखने को मिलता है। चलो बहुत ही बढ़िया। अब बात करते हैं ब्रिक्स की मेंबर्स की। शुरुआत में देखोगे ये एक्रोनिम से भी आपको समझ आएगा, समझ आएगा। ब्राजील, रशिया, आपको इंडिया, फिर आपको यहां पे देखोगे चाइना, फिर आपको साउथ अफ्रीका, ठीक है। एक जनवरी 2024 से अगर आप बात करोगे तो यहां पे क्या है कि इजिप्ट भी, ईरान, यूएई, सऊदी अरेबिया और साथ ही साथ यहां पे देखोगे यूथोपिया, है ना, अफ्रीकन गल्फ कंट्रीज है, ये भी दोस्तों क्या हो गए, इसमें मिल गए हैं, इसकी जानकारी होनी चाहिए। और 2014 में याद रखना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना, याद रखना कि 2014 में ब्राजील का एक एरिया है जिसका नाम है फोर्टलेजा, ठीक है। यहां पे दोस्तों ब्रिक्स का सिक्स्थ summit हुआ था इसी शहर में, और यहां पे फैसला लिया गया था कि हम यहां पे न्यू डेवलपमेंट बैंक का यहां पे क्या करेंगे, शुरुआत करेंगे। जैसे एशियन डेवलपमेंट बैंक आपने सुना होगा, वैसे ब्रिक्स का खुद का बैंक है, उन्होंने शुरुआत की है जिसका नाम है न्यू डेवलपमेंट बैंक, ठीक है। याद रखना ब्राजील के प्रेसिडेंट अभी सिक्सटीन यहाँ पे summit में नहीं आएंगे, ठीक है, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली उनको यहाँ पे सर पे चोट लगी है। तो उनके अलावा देखोगे आपको सारे लीडर्स सिक्सटींथ ब्रिक्स के summit में देखने को मिलेंगे। देखने वाली बात होगी यहाँ पे चाइना और भारत का कैसा बायलैटरल मीटिंग होगा। अगर आपको दोस्तों वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव लगा है तो भाई जरूर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें।